क्या आप लोग ने कभी microwave में burger को बनाया है? नहीं बनाया तो चलिए आज हम लोग बनाने वाले हैं burger को microwave में। Microwave में burger बनाना बहुत ही आसान होता है। तो microwave में कैसे burger को बनाना है वो सारी चीज़ें इस वीडियो में आप लोग के साथ मैं शेयर करूँगी। तो चलिए और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन हाँ, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे जब भी मैं कोई microwave की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करूँगी तो उसका जो नोटिफिकेशन है आप लोग को मिल जाएगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। तो आज मैं जो burger बनाने वाली हूँ उसमें मैं ये Frozen burger पैटी का इस्तेमाल करूँगी। तो मैं इसे भी microwave में ही कुक करूँगी। Microwave में इन burger पैटी को कैसे कुक करते हैं इसका डिटेल में वीडियो मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक है, तो आप वहाँ से देख लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर ली हैं तीन burger पैटी और इसमें मैं लगा रही हूँ थोड़ा सा घी। और अब हम इन्हें रखेंगे microwave में कुक करने के लिए। तो सबसे पहले तो आपको अपने microwave में रखना पड़ेगा हायर रैक, then उसके बाद आप लोग को यहाँ पर कन्वेक्शन मोड सेट करना पड़ेगा। कन्वेक्शन मोड सेट करने के बाद कन्वेक्शन की 200 डिग्री सेट करनी पड़ेगी। Then उसके बाद आपको 10 मिनट का टाइम लगाना पड़ेगा। 10 मिनट में हमारा जो microwave है वो प्री हीट हो जाएगा। जब microwave प्री हीट हो जाएगा then उसके बाद हम अपनी जो पैटीज़ हैं उन्हें कुक करने के लिए रखेंगे। आप चाहें तो इन पैटीज़ को डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर microwave की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर आप लोगों को सारी चीज़ें microwave में करके ही दिखाऊंगी। और पैटीज़ को अब हमें यहाँ पर जो कन्वेक्शन मोड है उसमें 20 मिनट्स के लिए बेक करना है। तो मैंने 20 मिनट्स का टाइम लगा दिया था। 20 मिनट्स में जो हमारी पैटीज़ हैं अच्छी तरह से कुक हो जाएंगे। जो फ्रोज़न फूड होता है उसे microwave में कैसे कुक करना है, किन किन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, पूरा डिटेल में वीडियो मैंने बना चुकी हूँ। तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन एक बॉक्स है, आप लोग एक बार उसको चेक ज़रूर कर लीजिएगा, जिसमें आपको वो वीडियो मिल जाएगा और आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो यहाँ पर 20 मिनट्स में जो हमारी पैटीज़ हैं वो अच्छी तरह से कुक हो चुकी हैं। आप ये देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। तो अब बस हमें क्या करना है, अब हमें बनाना है burger. तो इन पैटीज़ को हम रखेंगे साइड में और अब हम लेंगे burger बन और फिर उसके बाद हम बनाएंगे burger. तो अब मैंने यहाँ पर ले लिया है burger बन और इसे हमें इस तरह से कट कर देना है। Then उसके बाद मैंने यहाँ पर लिए हुए हैं धनिया और पुदीने की चटनी। तो उसको हम धनिया और पुदीने की चटनी को एक साइड burger बन में लगा देंगे। Then उसके बाद अब हम लगाएंगे इसमें अनियन। अनियन को लगाने के बाद अब हम इसमें रख देते हैं एक टमाटर की स्लाइस। Then उसके बाद अब हम इसमें जो पैटी है वो रख देते हैं। और पैटी को रखने के बाद अब इसमें मैं एक चीज़ की जो स्लाइस है वो रख देती हूँ।
देन उसके बाद मैं इसके ऊपर थोड़ी सी पत्ता गोभी इस तरह से मैंने लंबी लंबी काटी थी तो वो रख रही हूँ। देन उसके बाद मैं थोड़ा सा इसमें नमक डाल रही हूँ पत्ता गोभी पर और देन उसके बाद अब हम इसमें एक टमाटर और एक जो पतली पतली साइज़ में कटी हुई प्याज उसको रख देते हैं। और हम दूसरा जो burger बन है वो ले लिया है मैंने और उसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा टमाटो केचप और थोड़ा सा डालूँगी मैं सेजवान चटनी और उसको अच्छी तरह से इस तरह से फैला दूँगी। और अब जो मैं हमने जो burger में जो ऊपर से जो प्याज वगैरह डाली है उसमें मैं थोड़ी सी जो पिज़्ज़ा सॉस है वो डाल रही हूँ। और बस अब हमें इस तरह से इसको इस तरह से ऊपर रख देना है दूसरे वाले बन को। और अब हमें इसे microwave की जो बेकिंग ट्रे होती है उसमें इसको रख देना है। और मैंने एक और burger बना के रख लिया है तो इस दोनों burger को अब हम microwave में कुक करेंगे। तो आपको अब सबसे पहले microwave में रखना है लोअर रैक, देन उसके बाद आपको रख देना है burger को। देन उसके बाद आपको जो microwave है उसका जो ग्रिल मोड है उसको सेट करना है। तो ग्रिल मोड को सेट करने के बाद आपको यहाँ पर टाइम लगाना है। तो आपको यहाँ पर जो टाइम लगाएंगे वो लगाएंगे तीन मिनट का। हमें microwave में burger को बस उतने ही देर कुक करना है जितने देर में जो चीज़ है वो मेल्ट हो जाए। मेरे microwave में इस जो चीज़ है उसको मेल्ट होने में तीन मिनट का टाइम लगता है, पर हो सकता है आपके microwave में ये एक से दो मिनट में हो जाए। तो आप लोग इसे बीच में एक बार ज़रूर चेक करिएगा और साथ में ये भी ध्यान रखिएगा जो क्योंकि जो burger होता है उसकी जो हाइट होती है वो ज़्यादा होती है, तो कभी-कभी जो ऊपर से जो बन है वो जल सकते हैं, इसलिए आप लोग उसे बीच में ज़रूर एक बार चेक करिएगा। यदि आप लोग को लगे कि एक से दो मिनट में आपके जो burger है वो रेडी हो गया है तो आप उसे पहले भी निकाल सकते हैं। तो मैंने तो यहाँ पर बनाए थे दो burger, लेकिन एक burger हमारे यहाँ खा लिया गया, बस एक ही burger दिखाने के लिए रह गया है। तो आप लोग इसे देख लीजिएगा कि आप ये देख सकते हैं इसका जो कलर है कितना प्यारा आया है। ऊपर से जो burger है बहुत अच्छी तरह से ग्रिल हो चुका है और जो चीज़ है वो भी बहुत अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है। तो आप लोग इस तरह से microwave में बहुत आसान तरीके से burger को बना सकते हैं। आप लोग को मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि रेसिपी आप लोग को अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेगा और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इसे ज़रूर शेयर करिएगा।